नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं कीर्ति और आप देख रहे हैं LIVE10NEWS। बिहार के सिवान जिले को CM Nitish कुमार ने बड़ा तोहफा दिया है। सिवान जिले के रघुनाथपुर प्रखंड में तीन मंजिला सीएचसी का निर्माण किया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार सात करोड़ उनहत्तर लाख रुपए की लागत से तीन मंजिला सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अस्पताल का निर्माण हो रहा है। भवन निर्माण के बाद जल्द ही क्षेत्र की करीब दो लाख पैंतीस हजार दो सौ चौसठ लोगों की स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर होंगी, यानी कि उन्हें स्वास्थ्य सुविधाएं मिल पाएंगी। अस्पताल को आधुनिक से, सुविधाओं से लैस किया जा रहा है। जानकारी के अनुसार प्रखंड के करीब दो लाख से अधिक लोगों को स्वास्थ्य लाभ मिलने लगेगा। बता दें कि प्रखंड मुख्यालय में Bihar medical service infrastructure corporation स्वास्थ्य विभाग पटना के द्वारा कराया जा रहा है। अस्पताल के सभी कमरे सुविधाओं से लैस होंगे। इसमें छब्बीस में से छब्बीस कमरे में से एसी कमरे में भी एसी लगेगा। ओपीडी तीस बेड के साथ तीस आईसीयू का बेड मौजूद रहेगा। सोलर पैनल के साथ ये अस्पताल रहेगा। इससे बिजली बाधित होने की जो मार कभी भी अस्पताल कर्मी और मरीजों को नहीं झेलनी पड़ेगी। इस अस्पताल में प्रयोग किए जाने वाली सभी सामानों को उपलब्ध कराए जाएंगे। इस निर्माणाधीन अस्पताल के ठेकेदार रमेश दत्त पाठक ने बताया कि ये अस्पताल विभाग को फरवरी माह में सौंप दिया जाएगा। रघुनाथपुर रेफरल अस्पताल के सभी भवन पुराना जर्जर हो गया था, इसके प्लास्टर टूट कर गिरते रहते थे। इन सभी समस्याओं से चिकित्सा प्रभारी द्वारा विभाग को कई बार अवगत कराया जा चुका है। रेफरल अस्पताल के बदले सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बन जाने से लोगों को काफी राहत मिलेगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।